दोस्तों, अब आप मुझे instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर फॉलो जरूर करना। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब कर दो, नीचे बेल आइकन का बटन जरूर दबाना। आज के इस वीडियो में मैं बहुत सारे लोगों की कंफ्यूजन दूर करने जा रहा हूं। कई सारे लोगों के कमेंट्स मेरे पास आए कि अगर Online Platform पे Flipkart या Amazon पे ब्रांड्स अवेलेबल हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हो, तो अगर हम अपना खुद का ब्रांड बनाते हैं तो कस्टमर वो क्यों लेंगे? इस चीज़ का सॉल्यूशन मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, लास्ट तक देखना। मैं एक कैटेगरी का एग्जाम्पल ले लेता हूं। सपोज करो मैं फुटवियर कैटेगरी का एग्जाम्पल ले रहा हूं। फुटवियर कैटेगरी में बहुत सारे ब्रांड्स हैं, प्यूमा, नाइकी, एडिडास, रिबॉक और भी बहुत सारे, वुडलैंड। तो अब आपका क्वेश्चन ये है, अगर आप फुटवियर कैटेगरी में खुद का ब्रांड बनाते हो तो लोग वो क्यों लेंगे? मैं बताता हूँ क्यों लेंगे। दोस्तों, कस्टमर बहुत तरीके के होते हैं, हर कस्टमर की अलग सोच होती है। कुछ कस्टमर ब्रांड्स को अपना एक स्टेटस सिंबल मानते हैं, जो सिर्फ ब्रांड, ब्रांड्स ही लेना पसंद करते हैं, और कुछ कस्टमर्स ब्रांड्स को ओवर प्राइस्ड मानते हैं। उनको लगता है इतना यार वर्थ नहीं है, इतना पैसा देने का कोई तुक नहीं बनता। जितने भी मेट्रो सिटीज़ में लोग रहते हैं, दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर, यहाँ के लोगों की ज़्यादातर सोच ऐसी है कि वो ब्रांड्स की तरफ भागते हैं। मानता हूँ, लेकिन हमारे देश के बहुत सारे गांव ऐसे भी हैं, छोटे-छोटे शहर ऐसे भी हैं जिनको ब्रांड्स ओवर प्राइस लगते हैं। वो ब्रांड्स की तरफ बिल्कुल नहीं भागते, वो ऐसे लोकल प्रोडक्ट्स की तरफ भागते हैं। तो आपको सिर्फ अपने हिसाब से नहीं सोचना, आपको हर कस्टमर के हिसाब से सोचना है। तो ये इसका सॉल्यूशन है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाने जा रहा हूँ, आप मेरी स्क्रीन पर देखिए। आपके पास दो फोटोज़ आएंगी, इन दोनों फोटोज़ के सिर्फ रेटिंग्स देखिए आप। एक की रेटिंग अप्रॉक्सीमेटली बीस हज़ार है और एक की रेटिंग अप्रॉक्सीमेटली सात हज़ार है। अब आप ये चीज़ मानते हो, अगर आप पांच प्रोडक्ट भेजते हो तो कोई एक कस्टमर ही रेटिंग देता है। अगर इसकी बीस हज़ार रेटिंग है तो अप्रॉक्सीमेटली ये एक लाख प्रोडक्ट तो बेच ही चुका है। एक लाख प्रोडक्ट इंटू फाइव कर दो बीस हज़ार को, और एक की अगर सात हज़ार रेटिंग है तो वो भी पैंतीस हज़ार तक प्रोडक्ट बेच चुका है। ये कोई ब्रांड्स नहीं है, ये लोकल है। इन्होंने अपना ही ब्रांड बनाया हुआ है, अपना ट्रेडमार्क रजिस्टर कराया हुआ है Flipkart पे, और इनकी सेल देखो कितने ऑर्डर्स हैं इनके पास। तो फुटवेयर कैटेगरी भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। ऐसे ही हर कैटेगरी में बहुत सारे एग्जाम्पल्स ऐसे हैं जिन लोगों ने खुद का ब्रांड बनाया हुआ है और अच्छे खासे ऑर्डर्स उनके आ रहे हैं। तो अपने दिमाग से ये सोच बिल्कुल निकाल दो कि लोग सिर्फ ब्रांड्स ही लेते हैं। हर तरीके के कस्टमर होते हैं जो हर तरीके के प्रोडक्ट्स लेते हैं। कुछ ब्रांड्स की तरफ भागते हैं, कुछ लोकल की तरफ भागते हैं। तो अपने दिमाग से ये कंफ्यूजन बिल्कुल दूर कर दो। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में किसी और नए फ्रेश टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।